नमस्कार दोस्तों, अगर आपने इंडियन रेलवे में सफ़र किया होगा तो आपको ये तो पता ही होगा कि रिजर्वेशन कराते समय सीनियर सिटीजन्स के लिए, महिलाओं के लिए और दिव्यांग लोगों के लिए एक विशेष प्रकार का कोटा होता है जिसमें किराए में कुछ छूट मिलती है। कोविड काल से पहले वरिष्ठ नागरिकों को ट्रेन टिकट में छूट दी जाती थी, लेकिन महामारी खत्म होने के बाद अब सीनियर सिटीजन्स को इसका लाभ नहीं मिल रहा है। इसी बीच रेल किराए में दी जाने वाली छूट को लेकर अब एक बड़ा अपडेट भी आ गया है। इस संबंध में केंद्रीय रेल मंत्री अश्विन वैष्णव ने कहा है कि कोरोना से उत्पन्न चुनौतियों के कारण 2020-21 में रेलवे की कमाई कोरोना से पहले 2019-20 से कम हो गया है। ऐसे में छूट देने से रेलवे पर काफी बोझ पड़ेगा। ऐसे में सीनियर सिटीजन सहित पूर्व में दी गई अन्य छूटों पर भी विचार नहीं किया गया है। इससे पहले रेल किराए में किसी भी वर्ग के लिए टिकट लेने पर महिला बुजुर्ग को 50% और पुरुष बुजुर्ग को 40% की छूट दी जाती थी। इसका लाभ लेने के लिए महिलाओं की न्यूनतम आयु 58 वर्ष थी और पुरुषों की न्यूनतम आयु 60 वर्ष होनी चाहिए थी। वहीं कई नेताओं और सांसदों ने रेल मंत्री अश्विन वैष्णव से सीनियर सिटीजन को ट्रेन में टिकट किराए में दी गई रियायत को बहाल करने का अनुरोध भी किया है, जो कोविड-19 महामारी फैलने के बाद बंद कर दी गई है। एक लेटर के माध्यम से उन्होंने कहा है कि भारतीय रेलवे के वरिष्ठ नागरिकों को दी गई छूट को वापस लेने के फैसले से देश भर के करोड़ों सीनियर सिटीजन प्रभावित होंगे। यह निर्णय कोरोना काल को देखते हुए लिया गया था, लेकिन अब महामारी का प्रकोप कम होने के बाद बुजुर्गों की बार बार मांग के बावजूद इस निर्णय की समीक्षा भी नहीं की गई है। उन्होंने कहा कि दुर्भाग्य है कि कोविड-19 वैश्विक महामारी का इस्तेमाल इन रियायतों को स्थायी रूप से हटाने के लिए किया गया, जिससे भारत के लोगों को बहुत नुकसान होगा। मार्च 2020 से लेकर मार्च 2022 तक 7 करोड़ से अधिक सीनियर सिटीजन ने रेलवे का उपयोग किया और छूट का प्रभाव स्पष्ट है। अब भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी के नेता और सांसद विनय विश्वम ने रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव से ट्रेन किराए में सीनियर सिटीजन को दी गई रियायत को बहाल करने का अनुरोध किया है, जो कि कोविड के बाद बंद कर दी गई है। अब आप इसके बारे में क्या सोचते हैं कि वरिष्ठ नागरिकों को रेलवे टिकट पर छूट मिलनी चाहिए या नहीं मिलनी चाहिए? अपना जवाब कमेंट में लिखकर बताएं।